कहते हैं कि खाना सबसे पहले आंखों से खाया जाता है, इसलिए शायद हम जितना हो सके उतना खाने को डेकोरेटिव और कलरफुल बनाते हैं जो सबको लुभा जाए, और मोस्ट ऑफ the times उसी लिए हम food colours यूज़ करते हैं। लेकिन शायद हम ये नहीं जानते कि अनजाने में कई बार हम ऐसे कलर्स खाते हैं जो शरीर के साथ साथ दिमाग पर भी बुरा असर करते हैं। Hello friends, health specific channel पर आपका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आज हम जानेंगे कि synthetic food colours खाने से हमें क्या नुकसान हो सकते हैं। मार्केट में मिलने वाले ज़्यादातर food प्रोडक्ट्स में synthetic food colour मिलाया जाता है और हम भी उसे पढ़कर खरीद लेते हैं क्योंकि हम शायद उससे होने वाले दुष्परिणाम नहीं जानते। ज़्यादातर food colours लैब में पेट्रोलियम से मिलने वाले केमिकल से बनाए जाते हैं, जो घर में पकने वाला खाना, प्रोसेस्ड फूड्स, कॉस्मेटिक्स, दवाइयाँ वगैरह में यूज़ होते हैं। अगर ये सिंथेटिक कलर्स यूज़ के लिए अप्रूव्ड है तो दिक्कत कहाँ है? तो दिक्कत यह है कि फूड्स में डाले जाने वाले कलर्स की मात्रा शायद रेगुलेट होती हो, पर आज के टाइम में हम सुबह से रात तक बहुत बार प्रोसेस्ड food कंज्यूम करते हैं, डेली बेसिस पर कॉस्मेटिक यूज़ करते हैं, दवाइयाँ खाते हैं। इन वजह से कई ज़्यादा मात्रा में हम कलर्स खा रहे हैं। और हम किचन में भी देख ले तो बहुत सारी चीज़ों में मिलावट के तौर पर कलर्स यूज़ किए जाते हैं और हमें पता भी नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल मिर्ची पाउडर, हल्दी वगैरह। और सबसे ज़्यादा हमारे बच्चे ही रंग बिरंगी चीज़ें खाते हैं, जो ज़्यादा बड़ी चिंता का विषय है। synthetic food colours जिन्हें हम अच्छा और सस्ता समझकर खा रहे हैं, उनसे खाने की कोई गुणवत्ता नहीं बढ़ती और ज़्यादा मात्रा में ये कलर्स खाना सेफ नहीं है। इन synthetic food colours के भयानक दुष्परिणाम स्क्रीन पर देख सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि इन आर्टिफिशियल food colours का बुरा असर सिर्फ बच्चों पर होता है, बल्कि बड़ों पर भी होता है। ये दुष्परिणाम सब में एक जैसे और हर किसी में शायद दिखाई ना दे, पर दुनिया में ज़्यादातर लोगों ने खासकर बच्चों में इन साइड इफ़ेक्ट्स को रिपोर्ट किया है और इनके सेवन बंद करने के बाद पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स भी शेयर किए हैं। ऐसे केमिकल से बने food colours को साइलेंट किलर्स भी कहा जा सकता है, जिन्हें सिर्फ प्रॉफिट्स के लिए कंपनीज यूज़ करती है। ये हमें शायद एक ही दिन में साइड इफ़ेक्ट्स ना दिखाते हो, लेकिन अगर हम ठीक से देखें तो आजकल सोसाइटी में बढ़ने वाले फिजिकल और मेंटल इश्यूज़ और उनसे उत्पन्न होने वाले सोशल इश्यूज़ के लिए synthetic food colours भी कारण हो सकते हैं, क्योंकि हम कभी ये कंक्लूजन तक पहुंच ही नहीं पाते कि इतने सारे इश्यूज़ इन केमिकल से बने food colour से भी हो सकते हैं और सिर्फ इनसे होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स की दवाइयाँ लेते रहते हैं, जिसमें भी शायद synthetic food colours हो। हमारा मकसद आपको ये बताना है कि हम इन सिंथेटिक कलर्स के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते हैं और प्रोडक्ट्स खरीदते जाते हैं, जिससे कंपनीज भी उनका इस्तेमाल अपने प्रोडक्ट्स में जारी रखती है।
अगर डिमांड में बदलाव किया जाए तो ऑटोमेटिकली सप्लाई में भी बदलाव होंगे और हमारी और ख़ासकर हमारे बच्चों की सेहत अच्छी बनी रहेगी। काफ़ी सारे natural food colours भी होते हैं और वो प्लांट या फ्रूट से बनते हैं, जो एक अच्छा और सेफ ऑप्शन हो सकता है। पर कुछ कंपनीज उनको कॉस्ट कटिंग के लिए अपने प्रोडक्ट्स में नहीं यूज़ करती, इसलिए हमें food प्रोडक्ट्स के लेबल चेक करके ही खरीदने चाहिए। उनमें food colours ना हो तो बेहतर है और हो भी तो natural food colours हो। इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचानी चाहिए। साथ ही बच्चों से भी ये नॉलेज शेयर करनी चाहिए, जिससे वो भी खुद सही प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें। और हाँ, इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद।